हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपा और स्वागत करती हूँ Dipa's Gardening में। दोस्तों, दो दिन से जो है छोटी छोटी काम कर रही हूँ मैं अपने garden में और ये सब काम करना जो है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। जिस जो पौधे ख़राब हो रहे होते हैं उनको थोड़ी सी ट्रीटमेंट करती हूँ और कई बार जो है पौधे की लोकेशन चेंज करती हूँ। जिस तरह के जिस तरह से मैं अपने garden को सजाती हूँ, डेकोरेट करती हूँ, उस डेकोरेट में थोड़ी सी चेंजेस लाती हूँ। तो मुझे ये सब काम करना जो है बहुत ज़्यादा पसंद है। और घर के काम के साथ साथ जब भी मैं garden में आती हूँ, काम करती हूँ, मन भी थोड़े से फ्रेश हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, क्या-क्या काम करी हूँ इस दो दिन में आपके साथ शेयर करती हूँ। तो पहले तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, जेड प्लांट की बहुत सारी कटिंग यहाँ पर है, लेकिन इन सारी कटिंग में से जो है कुछ कटिंग ख़राब हो चुकी है और इसका कारण है दो दिन पहले जो है मैंने प्रून करी थी। मैं, मैं जो जेड की बॉन्साई बना रही हूँ उन पौधों की मैंने प्रून करी थी। तो प्रून करने के बाद उन कटिंगों को जो है इस मग्गे पर मैं रख रही थी जिस पर जो है पानी भरा हुआ था और मुझे, मैंने सोचा कि मैं इनको जो है नीचे लाऊँगी और लगा दूँगी, लेकिन मुझे जो है बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहा, तो दो दिन से पानी पर ही पड़ी हुई थी। तो इसी के कारण जो है कुछ कटिंग मेरी ख़राब हो चुकी है। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, अभी जो कटिंग है उन सबको जो है ये छोटे-छोटे जो डब्बे आते हैं उन पर मैं लगा दूँगी। और वैसे भी दोस्तों जेड प्लांट की जो है पहले से ही मेरे पास बहुत सारी कटिंग है। देखिए ये पौधा मेरे, मुझे जो है इतना ज़्यादा पसंद है और इसीलिए जो है इसकी कोई भी कटिंग मैं फेंकती नहीं हूँ, सारी की सारी कटिंग मैं लगा देती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कितने सारे जेड की पौधे हैं मेरे। छोटी सी छोटी कटिंग को भी मैं फेंकती नहीं हूँ, इस तरह से लगा देती हूँ। और जब ये लग जाते हैं, और ये लग भी जाते हैं दोस्तों, बहुत ही आसानी से ये लग जाते हैं। यहाँ पर भी देखिए बहुत सारी कटिंगों को मैं जो है इस तरह से लगा देती हूँ और इनसे जो है आप बहुत सारी चीज़ बना सकते हो, बहुत सारी डेकोरेट में ये अच्छे लगते हैं। तो इसीलिए जो है जेड की किसी कोई भी कटिंग मैं फेंकती नहीं हूँ, अभी जो है इनको लगा दूँगी। और कटिंग लगाना बहुत ही आसान है, नीचे वाली आपको जो है पत्तियों को हटाना है और बस मिट्टी पर आपको जो है दबा देना है, उसी में से जो है कटिंग लग जाती है। बहुत ही आसान है। मैंने जो है जेड प्लांट की कटिंग लगाने के ऊपर भी वीडियो डाला हुआ है, अगर आप देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पर जाकर आप देख सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए सारे जेड की कटिंग मैंने जो है लगा दिए हैं इस तरह से। और देखिए यहाँ पर पहले से ही जो है दो पत्ती या चार पत्ती की जो है कटिंग मैंने लगा के रख दी थी और किस तरह से देखिए इसकी जो है रूट्स आ जाते हैं। और इसको जो है आप मिट्टी पर भी लगा सकते हो, कोकोपीट के अंदर भी लगा सकते हो और सैंड में भी आप लगा सकते हो।
और यहाँ पर देखिए दोस्तों, फिर से जो है बारिश शुरू हो चुके हैं और दो तीन दिन से जो है रुक रुक के इसी तरह से बारिश हो रही है हमारे यहाँ पर। तो आज मैं जो है इस वाली जगह को थोड़ी सी डेकोरेट करूँगी। और ये देखिए वॉल हैंगिंग जो मैंने जो है लगाया था संडे को और ये बटरफ्लाई प्लांट इसको मैंने रिपोर्ट करी थी तो इसकी कंडीशन इस तरह से है। तो अभी जो है मैं इस वाली एरिया को जो है थोड़ी सी डेकोरेट करूँगी और ये स्पाइडर प्लांट है छोटी सी पॉट पर और ये जो बुद्धा का प्लांटर है इस पर मैं लगाऊँगी आज पौधा। बहुत दिन से खाली पड़ा हुआ था और ये भी जो है तूफ़ान की वजह से एक बार गिर के टूट भी गई थी। तो ये जो स्पाइडर प्लांट है दोस्तों, आज मैं इसी को जो है इस बुद्धा प्लांटर में लगाऊँगी और इसको लगाने के लिए जो मिट्टी मैं लूँगी, यहाँ पर देखिए एक ठिकरी मैंने ले ली है। एक जो पॉट के टूटे हुए टुकड़े हैं उसको मैंने डाल दिए हैं होल के अंदर और इसके लिए जो मैं मैं मिट्टी तैयार कर रही हूँ उस पर मैंने जो है थोड़ी सी Garden सॉइल और थोड़ी सी कंपोस्ट और कोकोपीट और थोड़ी सी राइस हस्क मिलाया हुआ है और इसी में जो है अभी मैं पौधे को लगा दूँगी। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरे जो है प्लांटर रेडी हो चुके हैं। अभी जो है यहाँ पर से मुझे सारे पौधे को हटाने हैं और आप सब जानते हो कि मेरे जो है Garden में कोई स्टैंड नहीं है, सब सारे पौधे को मैं जो है ऐसे ही सजा के रखी हूँ। तो यहाँ पर भी थोड़ी सी जुगाड़ ही इस्तेमाल करूँगी मैं डेकोरेट के लिए। तो चलिए देखते हैं कि क्या मैं यहाँ पर यूज़ करती हूँ। और इस तरह से देखिए सारे पौधे को हटा दिए हैं और अभी थोड़ी सी जो है यहाँ की साफ़ सफाई भी मुझे करने हैं। और यहाँ पर मैंने जो है एक थर्मोकोल यूज़ करी है इस तरह से। और दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरे डेकोरेट का काम जो है वो मैं ख़त्म कर चुकी हूँ और कुछ इस तरह से ही मैंने डेकोरेट करी है और कुछ जो है नए नए पॉट यहाँ पर ऐड करे हैं और ये जो छोटा सा एक हिरन है जिसके अंदर सेकुलेंट लगा हुआ है इसको यहाँ पर रख दिए हैं और ये जो थर्मोकोल के अंदर होल था इसके अंदर जो है सेंसिवेरिया को रख दिए हैं और कुछ इस तरह से डेकोरेट करी हूँ। घर की ही चीज़ों से जो है इस जगह को सजाया हुआ है, इस तरह से देखिए। और साइड से जो है जो भी प्लांट था उनको इस तरह से जो है सजा के रख दिए हैं।
और उसके बाद ये जो मेरा मनी प्लांट है, इस पर जो है फंगस की प्रॉब्लम हो गई थी और उसी के कारण जो है बहुत सारी पत्तियाँ इसकी जो है गिर गई थी और कुछ ब्रांचेस भी ख़राब हो गए थे। तो आज मैंने जो है उसको भी ठीक किए, इसकी बहुत सारी मिट्टी को निकाल दिए, ऊपर ऊपर से जितना हो सके मिट्टी को मैंने निकाल दिए हैं इस तरह से देखिए। और उसके बाद कुछ कटिंग है, मैंने यहाँ पर जो है पानी पर ग्रो करके रखी हुई थी तो उनको जो है फिर से इस पॉट पर जो है लगा दिए हैं। इस तरह से देखिए। चारों तरफ़ से जो है जहाँ जहाँ पर जगह थी वहाँ पर मैंने जो है इनको लगा दिए है। अभी धीरे धीरे से ये बड़े होंगे और मॉस्टिक पर जो है ये चढ़ के जाएगी ऊपर तक तो प्लांट जो है फिर से हरी भरी हो जाएगी। इस तरह से देखिए लगा दिया है जहाँ जहाँ पर जगह मिली मुझे। और ऊपर से जो है मैंने मिट्टी को डाल दिया है। इस पर मैंने जो है खाद वगैरह भी मिला दिए हैं, थोड़ी सी कंपोस्ट मिला दिए हैं। और उसके बाद इस पर जो है फिर से मैंने जो है साफ़ फंगिसाइड को ऐसे डाल दिए हैं ताकि फंगस की प्रॉब्लम फिर से इस पर ना आए और फिर से जो है पानी दे दिए हैं। तो आज मैंने जो है ये काम भी कर लिए हैं और अभी मेरा पौधा जो है फिर से ठीक हो जाएगी। और उसके बाद मेरा ये वाला जो जगह है इसको भी मैंने आज ठीक किया, थोड़ी सी डेकोरेट में चेंजेस करी है। और इसकी ये जो मैंने जेन Garden बनाया था आपके साथ शेयर भी किए थे, तो इसकी जो मैंने टोपियारी बनाई थी जेड प्लांट की, इसकी जो है बहुत सारी ब्रांचेस निकल गई थी तो निकली हुई थी, तो मैंने जो है इसकी थोड़ी सी प्रून करी है। और जहाँ जहाँ से जो है पौधे बड़े हो गए थे वहाँ से मैंने जो है कुछ पौधे को इस तरह से काट करके निकाल दिए थे। और ये जो ड्रेसिना की कटिंग लगाई थी, देखिए छोटी सी कटिंग, तो इसको मैंने आज हटा दिए है क्योंकि पीछे जो जो सेंसिवेरिया को रखी थी उसकी पत्तियाँ बड़ी बड़ी हो गई थी तो दिखने में ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही थी, तो इसको मैंने हटा दिया है। और उसके बाद पॉट को थोड़ी सी मैंने पेंट कर दिए है क्योंकि इसकी जो पेंट जे पेंट थी वो थोड़ी सी ख़राब हो गई थी। तो इस तरह से देखिए पेंट करने के बाद जो है जितनी भी मेरी सकुलेंट है उनको भी जो है थोड़ी सी डेकोरेट कर दी है इस तरह से। बहुत दिनों से जो है इसको मैंने चेंज कर नहीं करी थी, तो उसको जो है इस तरह से चेंज कर दिए थे। और उसके बाद जो पॉट खाली थे सेकुलेंट की, यहाँ पर जो मैंने नए नए ग्रो हुए सेकुलेंट थे जो जिसको मैंने पत्तों से ग्रो करी थी, उन सबको जो है पॉट के अंदर आज मैंने लगा दिए थे इस तरह से देखिए, ताकि पॉट जो है खाली ना रहे। इस तो जिस जिस पॉट पर जो पौधे लगाने की ज़रूरत थी इस तरह से मैंने लगा दिए और अच्छी तरह से जो है पानी भी दे दिए थे। तो दोस्तों इन पौधों को जो है इस तरह से मैंने सजा के रख दिए हैं। तो यही था छोटे-छोटे काम जो मैंने किए हैं। मिलते हैं और एक वीडियो पर, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।